फ्रेंड्स, welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या लेवल्स रहेंगे और कौन सी चीज़ें हैं जो कि इनके ऊपर इंपैक्ट डाल रही हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 9 October 2024 को यानी कि वेडनेसडे को क्या रह सकता है क्रूड ऑयल में। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं पिछले दिन की। आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिली है। इतनी बड़ी गिरावट आने के दो कारण हैं। सबसे पहला कारण जो है वो है चाइना। अभी जो है EIA, जो यहाँ पर एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड स्टेट्स की, उसने यहाँ पर फॉरकास्ट किया है चाइना का। और पहले जो उन्होंने फॉरकास्ट किया था चाइना की जो ग्रोथ रेट है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट, उसको उसने कम कर दिया है। क्यों कम कर दिया है? क्योंकि चाइना जो है वो अपनी ग्रोथ रेट, जो उनका TARGET था 5% की ग्रोथ रेट का, वो TARGET वो अचीव नहीं कर पाए और उसकी वजह से कंटिन्यूटी में उनकी जो डिमांड है क्रूड ऑयल की वो घटती जा रही है। और दुनिया का नंबर वन इंपोर्टर है क्रूड ऑयल का चाइना। और अगर वहाँ की जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट है वो कम हो रही है और अगर उसकी वजह से उनकी डिमांड कम हो रही है क्रूड ऑयल की, तो उसकी वजह से यहाँ पर डिमांड पर नेगेटिव असर पड़ेगा। और जब भी नेगेटिव असर डिमांड पर पड़ता है तो उसकी वजह से क्रूड ऑयल जो है वो नीचे गिरता है। तो सबसे पहला जो कारण है वो ये है इसके गिरने का कि जो EIA है उसने उनका ग्रोथ रेट घटा दिया है। एज अ रिजल्ट जो EIA है उसने उनका डिमांड का, क्रूड ऑयल की डिमांड, चाइना की क्रूड ऑयल की डिमांड को भी घटा दिया है। तो वो मेन कारण यहाँ पर आज रहा है। और दूसरा एक और कारण रहा है कि हाँ, यहाँ पर जो क्रूड ऑयल बढ़ रहा था इतने टाइम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से ये इतना बढ़ चुका। इसका बढ़ने का जो मेन कारण था वो था कि ईरान ने इसराइल के ऊपर अटैक किया और अब इसराइल अटैक कर सकता है कभी भी ईरान के ऊपर। लेकिन दोस्तों अभी 2 दिन हो चुके हैं, 3 दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इसराइल की तरफ से कोई भी ऐसा एक्शन नहीं हुआ है। और एक्सपर्ट्स का कहना है कि क्रूड ऑयल जो बढ़ रहा है वो सिर्फ एक्सपेक्टेशंस जो हैं उनके बेसिस पर नहीं बढ़ सकता, क्योंकि यहाँ पर ये इतना ज़्यादा जो बढ़ रहा था वो सिर्फ एक्सपेक्टेशन थी कि इसराइल जो है वो वापस उसके ऊपर अटैक करेगा और उसके जो तेल भंडार हैं उनके ऊपर अटैक करेगा। लेकिन ये सिर्फ अभी तक अटकलें ही हैं और उनकी वजह से ही अभी तक क्रूड ऑयल बढ़ रहा था। लेकिन कितना बढ़ेगा, एक्शन तो कुछ हुआ नहीं, तो उसकी वजह से यहाँ पर आज जितना ये बढ़ रहा था उतना ही वापस ये उसकी ओर को जा रहा है। अभी आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ तक नीचे तक ये गिर चुका है। यहाँ से बढ़ना इसने शुरू किया था और काफ़ी नीचे तक ये आज आया है यहाँ पर।
अगर हम यहाँ पे USOIL की बात करें तो USOIL में भी आप देख सकते हैं कितनी बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर आज देखने को मिली है, बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो इतनी बड़ी गिरावट इसलिए देखने को मिली है क्योंकि एक्शन नहीं हुआ कोई, और सिर्फ फॉरकास्ट के दम पर, सिर्फ एक्सपेक्टेशंस के दम पर जो है क्रूड ऑयल लगातार बढ़ता नहीं रह सकता, उसकी वजह से आज ये डाउन आ गया है। अगर कोई एक्शन होता है, इसराइल की तरफ से कोई एक्शन होता है, तो फिर उसके बाद ये वापस ऊपर की ओर को जाएगा, लेकिन जब तक अब एक्शन नहीं होता तब तक ये वापस अपने नॉर्मल स्टेट पर आ सकता है। तो हमें जो है न्यूज़ के ऊपर भी ध्यान देना है। और दूसरा दोस्तों नेक्स्ट डे यहाँ पर यानी कि वेडनेसडे को यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट डाटा भी आ रहा है। अगर आपने हमारी डाटा वाली वीडियो नहीं देखी है तो यहाँ पर आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए, यहाँ पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा। जो है बहुत इंपॉर्टेंट डाटा आ रहे हैं, सुबह सुबह डाटा आ रहा है क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री का एक तो, और उसके बाद शाम को, शाम को भी क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री का डाटा आ रहा है, और उसके बाद रात को उसके बाद एफओएमसी की मीटिंग मिनट्स का डाटा आ रहा है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा है दोस्तों। तीन बहुत बहुत बड़े डाटा यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे कल, और उनकी वजह से भी वो भी डिसाइड करेंगे कि यहाँ पर क्या होता है, क्रूड ऑयल ऊपर की ओर को जाएगा या नीचे की ओर को जाएगा। तो पूरे का पूरा डिटेल यहाँ पर हमने आपको दे रखा है टाइमिंग के साथ, और पूरी की पूरी डिटेल की क्या रहेगा, अगर क्या होता मीन्स अगर बढ़ता है या फिर घटता है क्रूड ऑयल तो उसकी वजह से क्या होगा। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए और उस वीडियो के बेसिस पर यहाँ पर डाटा के ऊपर नज़र रखिए। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर हम आपको सारा अपडेशन देते हैं। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर आपको हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहाँ पे हम आपको सारा जितना भी डाटा आएगा कल उसका भी अपडेशन देंगे और हमेशा देते भी हैं। तो वहाँ पे हम आपको ये भी बताते हैं कि जो डाटा आया है उसकी वजह से अब क्रूड ऑयल ऊपर की ओर को जाएगा या नीचे की ओर को जाएगा, तो आप उसके ऊपर भी नज़र रखिए। अगर यहाँ पर इन्वेंट्री बढ़ी हुई आती है तो इसका मतलब है कि क्रूड ऑयल जो है वो गिरेगा, क्योंकि बढ़ी हुई इन्वेंट्री का मतलब है कि डिमांड घटी है तो उसकी वजह से गिरेगा। लेकिन अगर इन्वेंट्री घटी हुई आती है तो फिर क्रूड ऑयल बढ़ेगा, क्योंकि वो बताता है कि डिमांड यहाँ पर बढ़ी है, तभी इन्वेंट्री जो है वो घटती है जब डिमांड बढ़ती है, और डिमांड बढ़ने का मतलब है प्राइसेस ऊपर जाना, तो यहाँ पर फिर ये ऊपर की ओर को जाएगा। तो यहाँ पर इसके ऊपर हमने नज़र रखनी है दोस्तों। और बाकी हम आपको लेवल्स यहाँ पर बता देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसने लिया है। यहाँ पर एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा और एक चौथे घंटे की कैंडल है। वन आवर के टाइम फ्रेम की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो चौथे घंटे की टाइम फ्रेम है, इस लेवल को ये नहीं तोड़ पाया है। तो काफ़ी नीचे आने के बाद यहाँ पर सपोर्ट इसने लिया है अभी, और ग्रीन कैंडल अभी ये बना रहा है। तो यहाँ पर अब हम देख लेते हैं सिक्स टू ज़ीरो सेवन के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो फिर हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर सिक्स टू सिक्स सेवन यहाँ पर रहेगा। फिलहाल ये कैंडल चल रही है, क्लोजिंग आनी चाहिए, मीन्स पूरी कैंडल क्लोज होनी चाहिए इसके ऊपर। उसके बाद यहाँ पर ये TARGET, उसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है वन आवर वाली तो दोस्तों यहाँ पर 6319 हमारा नेक्स्ट TARGET रहेगा और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 6374 यहाँ पर रहेगा और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 6426 हमारा यहाँ पर नेक्स्ट TARGET रह सकता है। जबकि डाउन साइड के लिए यहाँ पर इस लेवल के नीचे यानी कि 6154 के नीचे अगर रेड कैंडल की वन आवर वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग आनी चाहिए तो फिर नेक्स्ट TARGET 6092 रहेगा और इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 6031 रहेगा और इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो यहाँ पर 5967 हमारा नेक्स्ट TARGET रहेगा। आपने दो चीज़ों के ऊपर ध्यान रखना है, एक तो न्यूज़, क्योंकि इसराइल कभी भी अटैक कर सकता है दोस्तों, अगर अटैक करेगा तो ये ऊपर की ओर को जाएगा ही जाएगा। और दूसरा यहाँ पर आपने डाटा के ऊपर नज़र रखनी है, तो डाटा के के बारे में हम आपको टेलीग्राम चैनल पर भी बता देंगे। तो यहाँ पर आप इन दो चीज़ों के ऊपर नज़र रखिए और उनके बेसिस पर यहाँ पर आपको ये लेवल्स जो है आपने देखने हैं। और दोस्तों एक और चीज़ ये है कि क्रूड ऑयल में आप एक लॉट से कम नहीं ले सकते और एक लॉट जो है आपको लाखों में मिलेगा और या फिर आप मिनी में लेते हैं तो हज़ारों में मिलेगा। लेकिन आपका पास जो सॉल्यूशन है वो है USOIL. USOIL में आप ट्रेडिंग कर सकते हैं और उसमें आप इवन 0.01 लॉट भी ले सकते हैं और 0.01 का लॉट जो है 3.70 डॉलर में आपको अवेलेबल है। तो इससे आप, आप मतलब कि 3.70 डॉलर से भी ट्रेडिंग शुरुआत कर सकते हैं। आपने क्या करना है कि एक्सनेस पर अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना है और मनी डिपॉजिट जो करनी है वो इंडियन करेंसी में करनी है। वो ऑटोमेटिकली जो है एक्सनेस पर जाते ही फॉर यहाँ पर डॉलर्स में कन्वर्ट हो जाती है और फिर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं उसकी हेल्प से। तो बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है दोस्तों एक्सनेस का प्लेटफॉर्म, और दूसरे जो प्लेटफॉर्म है वो बैन भी हो चुके हैं, तो मैं आपको बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूँगा। एक्सनेस का यूज़ कीजिए। मैं खुद सालों से वीडियोज़ भी बना रहा हूँ, ये चैनल भी आप देखते हैं सालों से है और मैं एक्सनेस का यूज़ भी सालों से कर रहा हूँ और मेरा एक्सपीरियंस एक्सनेस के साथ बहुत बढ़िया रहा है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप एक्सनेस का यूज़ कीजिए दोस्तों। एक्सनेस जो है वो दुनिया का number one forex trading platform बन चुका है और यहाँ पर अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से अगर आप एक्सनेस का अकाउंट ओपन करते हैं तो XAUUSD में जो आपको ब्रोकरेज लगेगी, यानी कि जो यहाँ पर स्प्रेड लगेगा आपको, वो 11% कम लगेगा, तो उसका भी आपको फ़ायदा मिलेगा। मेरा जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। सबसे ऊपर उस पर क्लिक कीजिए और आप सीधा एक्सनेस के वेब पेज पर पहुंचेंगे, वहां से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर वीडियोस भी बना रखे हैं, कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करना है, तो आप उन वीडियोस को भी देखिए। और दोस्तों यहाँ पर एक्सनेस जो है खासियतें ही खासियतें हैं, दुनिया का number one forex trading platform बन चुका है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप एक्सनेस का यूज़ कीजिए। तो दोस्तों अब हम यहाँ पे USOIL की बात कर लेते हैं। यहाँ पर USOIL के आप देख सकते हैं कि कंटिन्यूटी में मार्केट चली रहती है। यहाँ पर आपको रात को चाहे आप दो बजे ट्रेड कीजिए, चाहे चार बजे ट्रेड कीजिए, कभी भी ट्रेड कीजिए, हर टाइम मार्केट चली रहती है। यहाँ पे क्लोजिंग की कोई बात ही नहीं है, सिर्फ ढाई से साढ़े तीन रात को, ढाई से साढ़े तीन एक घंटे के लिए क्लोज रहती है, उसके बाद तेईस घंटे चली रहती है। तो बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है दोस्तों यहाँ पर। और देख सकते हैं कि कितना बड़ा मूव भी आपको देखने को मिला, कोई भी मूव आप नहीं छोड़ छोड़ेंगे यहाँ पर। यहाँ पर जैसे mcx है वो तो क्लोज हो जाता है एक टाइम के बाद, लेकिन ये चला रहता है। तो यहाँ पर आपको लेवल्स जो हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आप कैंडल्स भी देख सकते हैं कि कितनी बड़ी बड़ी कैंडल्स बनती हैं। यहाँ पर यहाँ पर जो है अभी फ़िलहाल ये इस लेवल पर है। हमें देखना पड़ेगा कि ये क्लोजिंग कहाँ पर देता है। और लेवल्स मैं आपको बता देता हूँ, वन आवर का टाइम फ्रेम है। यहाँ पर 73.44 का एक लेवल है, ऊपर इसके ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 73.84, इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET 74.14 और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर 74.47 रहेगा यहाँ पर। और यहाँ पर जो है इसके ऊपर भी, यहाँ पर डाटा के ऊपर आपने नज़र रखनी है, रात को दो बजे डाटा आना है तो उसके ऊपर भी नज़र रखनी है, तो उसकी वजह से यहाँ पे हमें मूव देखने को मिल सकते हैं। तो नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पे TARGET रहेगा दोस्तों यहाँ पर वो रहेगा ये लेवल, ये लेवल है 74.79 का, 74.79 का लेवल है। अगर इसके ऊपर भी 74.46 के ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है, उसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो 75.10 हमारा नेक्स्ट TARGET रहेगा यहाँ पे। जबकि डाउन साइड के लिए यहाँ पर दोस्तों रेड कैंडल की क्लोजिंग आनी चाहिए नीचे की ओर को, तो 73.43 उसके नीचे रेड, रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 73.09 और इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 72.67, इसके नीचे भी रेड कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET 72.36 और इसके नीचे भी रेड कैंडल आती है तो 71.92 हमारा नेक्स्ट TARGET रहेगा और इसके नीचे भी रेड कैंडल आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पे 71.51 रहेगा। लेकिन आपने नज़र रखनी है डाटा के ऊपर भी और न्यूज़ के ऊपर भी, और अगर न्यूज़ में कुछ नया होता है, अटैक होता है इसराइल की तरफ से, तो उसके बाद कोई डाटा इम्पैक्ट नहीं डालेगा, सीधा वही चीज़ इम्पैक्ट डालेगी क्योंकि वो सबसे ऊपर आएगी फिर चीज़ और वो फिर क्रूड ऑयल को ऊपर ले जाएगी। तो यहाँ पर ये हमने आपको बताया जो भी डाटा आना है और जो इम्पैक्ट पड़ना है क्रूड ऑयल और USOIL के ऊपर। तो I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उसे भी ज्वाइन कर लीजिए, एक्सनेस को भी ज्वाइन कर लीजिए और हमारी जो वीडियो है डाटा वाली जो वीडियो है उसे भी आप जरूर देखिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, till then have a nice day, good bye.